तो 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 दल बदलू है जहां स्वार्थ मिलेगा हूं जाएंगे आपको क्या लगता है फिर छोड़ सकते हैं और यहां पर जो है राजबरों का जमावडा लग गया है हम इनसे पूछते हैं कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि यह लोग समाजवादी पार्टी के साथ चल नहीं क्योंकि इनके जो नेता हैं उन्प्रकास राजबर जी वो अब भाजपा में सामिल हो ग कि मीटिंग है यहां पर कुछ लोग इससे जानते हैं क्या नाम है क्या नाम है आपका करनदेव राजबर जी अठीक यहां वह समझवादी कि पार्टी की मीटिन तो इनके अचिक यहां तो सभी लोग उमद्धा मजदूर है जिदर जाएंग उधर सब जाएंगे राजबर स समाज पहले के पीच्छा सभी समझोत हुआ हैं आर्थिक हालात भी सुधरें पहले के पीच्छा सब्सक्राइब पहले से बहुत ज्यादा ञार जाद है कि जैसे पहले sosil media भी कि शरकार प्लाइब भी तक आप साथ में थे राजबर जी की तो कौनसे यह अंप्रकास जी की बात कर रहें जो विवजन है नैं इन के बातों का मैध कौई वजन है आप बता दें उनकी बातों का कोई वजन एफपह कुछ करते हैं जयां उनक्तिकत फायधा होता है तो के कि बेटे मिले मानि मुख्य मंत्री योगी आदितनाच जिसे मिले हैं वह दोनों बेटे मिलें क्या सुहल्द वारती समाज वह समाज नहीं है अप लोग अव्लों का economy journalism नीचिन जयो मेडिया irritating दूंट बनाटे ये यह मीडिया बंदो की देन हैं कि उनके उजूल फुजूल जो बयान आते हैं उसको ज्यादा से ज्यादा चलाते हैं लोग जो गंभेर नेता है कम बोलता और जो बोलता है वो दंदारी से बोलता जैसे हमारे आधारिंड रामचल राजवर जी हैं इनके बातों में जो जितना वजन है अभी आपने देखा उतनी बड़ी मीटिंग थी एक समाज की नेता होते तो इनको बैंगलूरू नहीं बुलाया गया होता ममता बनर जी बड़े बड़े जो परदेश के मुखे मंत्री हैं उनके साथ इनको वैठाया गया तो यह उनके ब्यक्तिगत स्वार्थ वाल जब परदंगे नाम है बड़े पर जितने लोग है वो राजबर खड़े हुई और यहां पर आया है क्या नम वात्व शब्हेई राजबर पूरा महु जी है सब लुग जोड़के हुं प्रकास जी को कहें के भाग जै अब मंत्री बनने जा रहे हैं जिसको पीपी कर गाली बताई कि सब पहले से ही आप समाजवादी पार्टी में थे कि अम प्रकास राजबर जी जब समाजवादी पार्टी में जॉइन विद तब आप लोगा है कि हम लोग इनके जब कांशी राम साव जी मर गए तो बहन जी अवो कांशी राम साववाली पाल्टी नहीं रहा जितने बीऎस्पी में काम करने वाले राजभर समाज आश्वार समाज के लोग लेते वह मानि राष्टी अलडग्ष अकलेस यादो जी के नेत्रीत में मानवर कांसरी राम सावब जी के मिसन पर चलने का काम करने लगे तो जीतना उपेचित सोब जो है कि समझवादी Park में माने-ाम अचल जी के नेतरीत में सारे लोग मुझा वाधी हो गए एपसे जिए इस ज़ित के आए हैं वह और उमपकराज के साथ में गरनी में वह घशना ना जीम का गढ़ी आनकेgress about, croch, मेंटा नेताथ टो हमा रहे हैं अकबर पूर्विदान सभा जो अंबेटकर नगर में पड़ती है वो बस्वा का गड़ कहा जाता है जैसे अभी आपने कहा कि वो उम्प्रकास जी का गड़ है वो बस्वा का गड़ कहा जाता था और वहां आदर्णी रामचल राजबर जी छट्वी बार लगातार चुनाव चुनाव कभी हारे नहीं है अपने ही दम पे वहां के लोगों से अपील किया और आदर्णीयां मुख्यमंत्री जी को सांसद बनाने का काम किया अकबर पूर लोग सभा अकबर पूर है तो ऐसा नहीं है राजबर समाज जग चुका है और जूठी फरेवी ब्यक्ति से दूर अब यह समझ लीजिए कि पिछडों की लडाई कौन लड़ रहा है अधर मुख्यमंत्री अखलेश यादव जी तो हम उनका साथ देंगे उनको मजबूत करेंगे जब उनको मजबूत करेंगे तो दलित मजबूत होगा राजबर मजबूत होगा चमहान मजबूत होगा कुस दर्ज नहीं हो रहा है वह तो बस यह है कि आपका ओट लेंगे आपका इस्तमाल करेंगे और जिंदा बाद जंडा डवाने काम यह भारती जनता पाटी के लोग करेंगे और उसी के एक अभिन अंग बनने अभिन तो नहीं कहा जाएगा क्योंकि यह तो दल बदलू है जहां आपको क्या लगता है फिर छोड़ सकते हैं क्या कोई गारंटी है का लिखित दिया इस्टम पेपर पर क्या की नहीं चोड़ेंगे और आज उनको फिर मांगेंगे टीकट अपने बेटे को नहीं मिलेगा फिर छोड़ेंगे अब कर दावेदारी कर रहे हैं यहां सभी कर रहे हैं यहां सभी किसके लिए मांग रहे हैं आप बताएंगे अगर आप तो वहाई मीडिया के लोग अपने लिए कर रहा हूं कि बाप पूत की पाटी है उम प्रकासवादी जो कहते हैं यह सब फरेवी हैं यह समझ लीजिए जनता के आखों में दूल जोकने का काम करते हैं जनता के अभी उनके बगल में राजवर्ग समाझ के उपर बहुत बड़ा त्याचार हुआ उर्तमान विदायक मा भरोसा दिलाया कि आपको न्याय मिलेगा तो यह किसी पर दान राजवर्ग रहे इस है तो इसी जोगरेबाद में से ठीक ना एक प्रदान के हत्या हुए थी हमारे साथ भी प्रदान था दो आर दस में से हिदेनाय राजवार पर सुपूर जोरा भी है ठीक ना तो उसमें मा पर दान बेटी आ नाव से जा रही थी करीम मैलाएं को आलू खनने के लिए इसे तो नाव भरिया कि दूप गमर गया वहां अमने रामचल जी को मने फोन किया रात में एक बज़ा रात को वहां पर कारकरम दे हमारे हुए से मैं परदासन का था था उसमें से आये आये वहां आपका कहना है कि जहुराबाद में जो राजबर हैं वो समाजवादी पार्टी के साथ हैं अटरब जो जहुराबाद में जो राजबर हैं वो समाजवादी पार्टी के साथ है मानि अखलेव जी के साथ नहीं है कि अब उनको आरक्षड मिल गया उनके बेटे को बात and ticket मिल जाएगा उनके बेटें तो अपने घर परिवार से लेना देना है उतना चुड़ाव टिकट के बटवारे में यहां समझवादी पाल्ठी से चुना लिए गठ बनन करके अपने लड़े अपने बेटे को लड़ाएं से टिकट को बेच दिए उनके जो भी लड़े हैं उनके दल के करकारता नहीं रहे ह कोई राजबर को लड़ाने के काम की है और यहां पर रामचल राजबर जी का आगमन है और यहां पर राजबर समाज के लोग थे